german छोड़कर कोई भी किसी भी कंट्री में बंदा जाता है तो वो वापस भागकर german में आ जाता है। ऐसा क्या है german में कि लोग कहीं पर भी रह नहीं पाते और वापस german में आ जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं Rana Luqman आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं जैसे जैसे यहाँ पर पेपर चेंज करवाऊँगा आप लोगों को बताता रहूँगा ताकि आप लोगों को आसानी हो सके और आप लोग आसानी से अपने पेपर भी चेंज करवा सकें और जॉब पे भी लग सकें। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर 2000 के करीब जो है आपको salary मिल जाती है, तो आपको मैं इसी वीडियो में कोशिश करूँगा सारी डिटेल के साथ चीज़ बता सकूँ। सबसे पहले italy हो या कोई भी आ, कंट्री हो, वहाँ से यहाँ पर आकर आपने कैसे पेपर चेंज करवाने हैं उसके बारे में आ, बात कर लेते हैं। मैं रहा हूँ यूनान के अंदर और यूनान के बाद मैं italy के अंदर रहा हूँ। italy से जैसा कि आपको पता है कि कार्ता सजोर जब मिल जाती है तो वो कार्ता सजोर किसी भी Europe की, कोई भी Europe हो, किसी कंट्री में भी आप जाकर उस पेपर को चेंज करवा सकते हैं और आपको इजाज़त होती है कि आप काम कर कर सकते हैं। german का जो आ, रूल है वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोगों को आसानी हो सके। सबसे पहला जो काम आपने करना है, यहाँ पर आकर एक घर ढूंढना है, आपने घर लेना है। अगर आपका कोई बंदा यहाँ पर है तो जैसा कि italy में हाउस पीती मिल जाती है, यहाँ पर मेल्डिंग आपने करवा लेनी है, मेल्डिंग कहते हैं, तो वो आपने करवा लेनी है, बेहतर है वो करवा लें, क्योंकि अगर आप घर लेंगे तो वो पहले नंबर पे, क्योंकि मैं घर ढूंढ रहा था, मैंने बहुत सारे ऑनलाइन ही यहाँ पर एजेंसी हैं और ऑनलाइन जो डायरेक्ट मालिक भी बात कर लेता है, लगाए होते हैं मालिकों ने और वो आपको दे देते हैं आसानी के साथ। लेकिन उसके लिए आपको जो बूस्ते पागे italy के अंदर आप कहते हैं बूस्ते पागे और काम का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर आ, वो मांगते हैं, तो उसका हल ये होता है कि भई आपकी आपका कोई दोस्त है, उसने घर लिया है, उसके पास जगह है, अगर आपकी रहाइश आपको दे सकता है तो आप उसके साथ अपनी हाउस पीती बनवा लें, मेल्डिंग करवा लें। तो वहाँ से वो पेपर लेकर आपने जाना है, यहाँ पर एक ऑफिस है वहाँ पर जाना है, वहाँ पर जाकर आपने वो वहाँ पर रजिस्टर करवा लेनी है। वो आपसे पासपोर्ट, आपकी कार्ता सजोर और आपका रेजेंसा जो है कोदिची फिस्काले, यानी कि सारे डॉक्यूमेंट लेंगे, वो रख लेंगे अपने पास और आपसे साइन करवा कर आपको मोहर लगा कर वो पेपर जो जैसा कि हाउस पीती आप लगा लें कि मिलती है, वैसे ही यहाँ पर वो एक पेपर दे देंगे। और वो आपको देने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो आपको यहाँ पर जैसे कि वहाँ पर italy के अंदर कोदिची फिस्काले की ज़रूरत होती है कॉन्ट्रैक्ट के लिए, ऐसे ही यहाँ पर पिन एक मिलती है तो वो आपको विद इन एक वीक के अंदर आपके घर में भेज देंगे, ठीक है। वो पिन, वो लेटर आपके घर में आएगा, वो पिन लेकर आपने किसी भी अगर आ, कोई जॉब आपका कोई बंदा वाकफ़ है वो अगर आपको लगवा दे, नहीं तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह आपने जॉब ढूंढनी है। वहाँ पर आपने चले जाना है, वहाँ पर जाकर आपको कॉन्ट्रैक्ट करवा लेंगे काम का। कॉन्ट्रैक्ट करवाने के बाद आपने वो कॉन्ट्रैक्ट लेकर रैथ हाउस जाना है और वहाँ पर आपने जमा करवा देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो डायरेक्टरी कार्ड जिसे आप कह सकते हैं ओका कार्ड एक होता है वो बन जाएगा, उसके बाद बनेगा। लेकिन वो आपका पेपर रख लेंगे आपसे, आपको फिर वो भी टाइम लेंगे क्योंकि कोरोना की वजह से यहाँ पर बहुत ही सूरत हाल नाजुक है। पहले एक दिन में जो काम होता था अब तीन तीन माह की अपॉइंटमेंट दे रहे हैं। तो हमने तो मैंने भी यहाँ पर वेट किया है तीन माह, फिर अपॉइंटमेंट मिली, फिर रजिस्टर हुए, फिर बाद में अब काम के लिए मैं जा सका हूँ। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि अगर आपने आना है यहाँ पर तो जो लोग जिनके पास कार्ता सजोर है जो यहाँ पर चेंज करवा सकते हैं अपने पेपर, वही आएँ। अगर आपके पास कार्ता सजोर नहीं है और आप दो साल की सजोर के ऊपर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको काम जो मिलेगा उससे बेहतर है कि italy के अंदर आप उतने कमा लेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर आप ब्लैक में करते हैं, कहीं पर कोई आपको रख लेता है तो वो इतनी salary नहीं देता जितनी आपका हक होता है। तो अगर दो साल वाले आना चाहते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी करेंगे, लेकिन मैं कहूँगा कि आप कार्ता सजोर लेकर आएँ, क्योंकि ब्लैक में भी मिल जाता है काम, लोग रख लेते हैं, लेकिन वो आपको मैंने बता दिया कि वो उतने पैसे आपको italy के अंदर भी मिल जाएंगे। हाँ, यूनान के अंदर उतने पैसे नहीं मिलते। तो यूनान वाले जो हैं वो भी, उनके पास भी जो आ, आ, अगर पासपोर्ट मिल गया उनको या दस साल के पेपर जो मिल जाते हैं, फॉर एवर पेपर जिसको फॉर एवर वीज़ा कहते हैं, कार्ता जो italy के अंदर कहते हैं, वो अगर है तो वो यूनान के अंदर इतनी salary नहीं है, इसलिए वो आप यहाँ पर आएँ तो वो उनको उनके लिए बेहतर है। दूसरी बात कि जो यहाँ पर वैसे लोग डंकी लगाकर या किसी कंट्री से पक्के पक्के आना चाहते हैं, उनके पास पेपर नहीं है, तो वो वही कानून है यहाँ पर जो पूरे Europe में है। यहाँ पर आपने अजील करवानी है। अजील करवाने के बाद ये है कि आपको अगर इजाज़त नहीं मिलती काम की, यानी कि कुछ अरसे के लिए वो इजाज़त नहीं देते आपको कि भाई हम इजाज़त नहीं देंगे, आप काम अभी नहीं कर सकते, तो आपको जो पेपर मिलेंगे उसके ऊपर वो लिख देंगे, ठीक है, कि ये काम नहीं कर सकता।
लेकिन आपको रहायश देंगे साढ़े तीन सौ यूरो से लेकर चार सौ यूरो तक, कहीं पर तीन सौ यूरो दे रहे हैं, कभी कहीं साढ़े तीन, फिर कहीं पर चार सौ यूरो भी दे रहे हैं। वो आपको मंथली देंगे, आपका ख़र्चा होगा। वो आप जैसा कि कमूना है जिस तरह से वैसे ही यहाँ पर रहता उसके से ही आपने लेने होते हैं, तो वो डायरेक्ट आपके अकाउंट में आ जाते हैं। अगर ना आए तो फिर वो वहाँ पर जाकर आपको नगद भी दे देते हैं, ठीक है, नगद जाकर वो ले लें। और कुछ जगह पर मैंने सुना है ये कि भाई वो शॉपिंग के लिए कार्ड देते हैं कि शॉपिंग आप कर सकते हैं, पैसे नगद नहीं देते। लेकिन यहाँ पर जहाँ मैं हूँ यहाँ पर पैसे देते हैं। आ, और दूसरी बात, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, फिर आप देखते नहीं हैं, इसलिए मैं जैसे जैसे आगे बढ़ूँगा इंशाल्लाह मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहूँगा। और आज भी मैं काम से ही आ रहा हूँ और आते ही मुझे किसी दोस्त ने कहा कि यार आपने कहा था इन्फॉर्मेशन देंगे तो हमें इन्फॉर्मेशन दें, तो मैंने यहाँ पर ये रास्ते में ही खड़ा होकर बस से उतरा हूँ और रास्ते में ही खड़ा होकर यहाँ पर मैं आ, आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। दूसरी बात, अगर काम की आप बात करें कि किस हद तक सही है यहाँ पर, अगर आप italy के अंदर बारह, क्योंकि कोई भी मुल्क है वहाँ पर मुझे मुझे नहीं उम्मीद कि जाते ही आप दो हज़ार तक कमा सकते हैं। तो यहाँ पर जब आपके पेपर चेंज हो जाते हैं, आपको पिन मिल जाती है, उसके बाद आपको तेरह यूरो घंटा कुछ कंपनियाँ दे रही हैं और कुछ जो है वो ग्यारह यूरो कुछ सेंट आपको दे रही हैं। तो यहाँ पर आ, कम से कम भी जो salary है वो ग्यारह यूरो कुछ सेंट बनती है, अच्छी अस्सी सेंट या चालीस सेंट, यानी कि जो नेटो जो टैक्स के अलावा आपके पास आएगी, जो टैक्स काट कर आपको मिलेगी, वो तकरीबन उन्नीस सौ दो हज़ार तक आपको salary मिलेगी। और यहाँ पर कुछ दोस्तों ने जब मैंने पिछली वीडियो बनाई थी तो कहा था यार हमें पाँच साल साल हो गए यहाँ पर, आप क्या कह रहे हो दो साल दो हज़ार रुपया हमने तो नहीं कमाया। तो वो लोगों को, लोग ये नहीं बता रहे कि यार हमारे पास पेपर नहीं है, क्योंकि आपके पास पेपर नहीं है, आपको इजाज़त नहीं है, आप यहाँ पर कहीं पर भी लग जाते हैं, वो आपको salary उतनी नहीं देगा जितनी आप आ, का हक होता है। और मैं अभी काम कर रहा हूँ, आठ घंटे काम मेरा है। तो कहने का मतलब ये है कि यार अच्छी salary मिल जाती है अगर आपके पास पेपर हैं, अगर आपके पास अजील वाले हैं और आपको काम की इजाज़त नहीं है तो फिर अच्छी salary आपको कैसे मिलेगी। आ, और जो अजील करवा करवाते हैं उसके बाद आपको इजाज़त मिल जाती है जब काम की, तो फिर वो वैसे ही हिसाब है जो आपके पास पेपर जैसे रेगुलर आप काम कर सकते हैं, तो यहाँ पर आसानी से काम मिल जाता है। और वीडियो लंबी हो गई है, नेक्स्ट मैं आपको तरीका भी बताऊंगा कि कैसे आपने काम करना है और कैसे इंशाल्लाह आपको जॉब मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आप वीडियो लाइक कर दें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।